हारु फिक्स सैमसंग A9 बेटरी स्लो चार्जिंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों स्वागर आप सभी का थिकराच योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताँगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में बेटरी स्लो चार्जिंग प्रॉब्लम solve के से कर सकती हैं अगर दोस्तों आपके जो बेतरी हैं काफी जाना slow charge हो रहा है ठीक है अगर ऐसा कोई भी problem आपको देखने को मिल जाते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा यहाँ पर दोस्तों मैं आपको चार्डिंग के related बहुत सारे कुछ बाते बताने वाला ह कि कैसे आपको यहाँ पर problem solve करना है उसका solution भी मैं आपको बताने वाला हूँ तो यहाँ पर दोस्तों क्या problem create हो जाते हैं और कैसे आपको solve करना है यह सारे जानने को मिलेगा solutions, reasons और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते तो यहाँ पर दोस्तों जबी भी बेटरी slow charging का issue आते है तो ज़्यादा तर दोस्तों यहाँ पर आपका जो charging adapter है या फिर charging केवल है उसके वज़े से भी problem होते है ठीक है तो आप दोस्तों हमेशा एक original charger ही यूज़ करें अपने mobile पे अगर दूबली के charger वगरा यूज़ करते तो दोस्तों काफी ज़्यादा slow charge आपको देखने को मिलेगा ठीक है तो इसलिए मैं आपको हमेशा suggest करता हूँ कि original charger आपको यूज़ करना है और दोस्तों यहाँ पर क्या होता है अगर आप charging बदल बदल के अपने mobile को charge करते हैं तो दोस्तों पीन डेमेज हो जाते हैं जब बाद हमेशा charging flow होते रहेगा ठीक है यारी कि आपको gaming नहीं करना है जब आप charging करते हैं ठीक है इस चीज़ को आपको एवोइड करना है उसके बाद आपका connections ठीक है जैसे की Wi-Fi Bluetooth या फिर mobile data mobile hotspot location अगर यह सब एसी ओन पड़ा हुआ है बीना मतलब के तो आपको यह सब भी ब एप्लीकेशन को आप डिलेट करें अगर कोई ऐसा एप्लीकेशन है जो कि आपने unknown वेबसाइट से इंस्टॉल किया हुआ है जो की बेर एप्लीकेशन उसको डिलेट करें ठीक है इस तरीके का जो एप्लीकेशन है वह मोबाइल के लिए हांफुल होते तो इस तरीके का application को अव्लेट करना है मॉबाइल इस पर काफी जाना को चुका है तो मॉबाइल उस पर को भी फ्री आप करें मॉबाइल डिवाइस के जो खेश , उनको भी क्लियर किजिए comics बिनेजर प्हूंबींगर एपको कई सार्त खेश मिल जाएगा उनको मिल डिलेट करें ठीक है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा बैटरी एन डिवायस कियर तो जाके दोस्तों एक बार आप अपने बैटरी चेक करेऊ यहाँ पर आपको क्या करना है Optimize नाओ पर क्लिक करना है उसके बाद सारे बैटरी Optimize हो जाएगा 100% आपका यहाँ पर बेटरी जो है वो सेट हो जाएगा ठीक है उसके बार आप बेटरी पर जाएए More सेटिंग पर क्लिक करें Fast Charging का ओप्शन है तो Fast Charging को Enable कर दे ठीक है तो Fast Charging को Enable कर दे और Adaptive Battery इसको भी Enable कर दे तो इस तरीके से दोस्तो आप यहाँ पर थोरा सा अपना बेटरी को Optimize करके Safe कर सकते तो इस तरीके से दोस्तो आपका जो बेटरी Slow Problem है वो काफी हद तक Fix हो जाएगा सारे साथ दोस्तो यहाँ पर जब हम Software Update नहीं करते हैं तब दोस्तो हमें प्रॉब्लम आ जाते हैं तो उसके लिए दोस्तो आपको जाना है Software Update में एं देन दोस्तो आपको यहाँ पर Software Install करना है ठीक है Software को Update करना है Software को Install करना है और दोस्तो इससे आपका बेटरी Slow Charging Problem Fix हो जाएगा ठीक है तो यह सारे Solutions आप कर सकते हैं सारे साथ में दोस्तों जो भी मैंने आपको रिजन बताएं उसमें भी आपको ध्यान देना है लेकिन दोस्तों यहाँ पर मान लीजिए आपने सारे Solutions करके देखा फिर भी प्रॉब्लम सॉल्फ नहीं हो रहा है तो एक वर आप अपने मुबाइल के पास या फिर सर्वेस सेंटर के पास जाके अपने प्रॉब्लम को फीज़ कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों आपका बेटरी आप खराब हो चुका या तो फिर आपका चार्जिंग जो पीन रहते हैं वह खराब हो चुका है मुबाइल का ठीक है तो उसको चेंज करने के बार करने के बाद ही प्रॉब्लम सॉल्फ होगा तो इस तरीके से दोस्तों सॉल्फ क्या जाते हैं बेटरी स्लो चार्जिंग प्रॉब्लम उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंने होगा तेंक्स रोची